नमस्कार बहुत स्वागत है आपका विवाहित महिलाओं की मांग में सिंदूर भढ़ना हमारे हिंदू धर्म की प्राचीन परंपरा है लेकिन कि आपको पता है मांग में सिंदूर भढ़ने के नियम है और साथ ही सिंदूर जिस आप किया से लगाते हैं सिंदूर दानी से डाल के ना रखे बलकि ये खाली कहा जाएगा इसमें एक वस्तू है जिसको डाल के रखना हर हाल में आवस्यक है और आपने देखा होगा आपके सिंदूरा में भी एक वस्तू डाली जाती है और वो क्या डाली जाती है चलिए हम आपको बताते हैं बिस्तार से पहले समझते है सिंदूर लगाने के नियम क्या है क्योंकि बहुत सारी महलाएं लगबग 90% महलाएं कुछ गलतियां कर देती हैं सिंदूर समंधी सावधानी बरतने में आज हम आपको विष्टार से एक एक करके बताएंगे सनातन धर में कुल 16 संसकार है और उनमें से विवाह संसकार भी हैं और सभी हिंदू बिवाहित महलाएं अपने पती की लंबी आयू के लिए मांग में सिंदूर भरती हैं और इसे विवाहित महलाओं के लिए एक स्रिंगा के अलावे काफी सुभी मान जाता है तो सिंदूर के नियम है पहला नियम क्या है देहिए अगर आप कोई भी काम उल्टा उल्टा करते हैं तो पती की आर्थिक स्तिथी पती के जीवन पती के स्वास्त पर इसका असर पढ़ता है तो देखे बैबाहिक जीवन में कलेस ना हो पती स्वस्त रहे इसके लिए आपको कुछ नियमों का पालन करना चाहिए तो पहला नियम है कि हमेशा ही आप अपनी मांग में बीचों बीच सिंदूर लगाईए बहुत सारी महिलाएं साइड मांग कर लेती हैं और साइड में ही सिंदूर लगाती हैं देखे आप साइड मांग कर तो सकती हैं पर सिंदूर आप बीच में लगाएंगी क्योंकि जो महिलाएं बीच में मांग करके बीच में ही सिंदूर लगाती है उनका आप देखेगा उनको अखर्ण स्वभाग गिवती होने का वरदान मिलता है एक और बात हम आपको बता दें कि सिंदूर आपको नापकर ही मिलता है कि आप पूरी लाइफ में कितना लगाएंगी जैसे कि आपने सुना होगा कहते हैं दाना पानी खत्म होगे लोग चले गए एक और बी कहावा सुनी होगी जहां पर जितना दाना पानी लिखा है उतना ही दिन नहना है फिर अगले पड़ाओ पर जाना है आपको कहीं ट्रांसफर हो जाना है तमाम चीजे आप बात करते होंगे सुनती होंगी तो उसी तरह सिंदूर भी आपके लिए आपको वजन के अनुसार ही भगवान जी देते हैं ठीक है ऐसे हमारी मान्यता कहती है और उसको आप जितना थोरा लगाएंगी उतना दिन चलेगा उतना जादा आपको सुहागवती रहने का असिरवात मिलेगा तो सिंदूर हमेशा थोड़ा ही लगाएं अब सिंदूर के और भी नियम है अब देखे क्या होता है कि बाल धोने के तुरंत बात यानि कि आप बाल धोकर आप निकली हैं बातरूम से और आकर तुरंत सिंदू सिंदूर भर लिया मांग में ऐसा ना करें वरना पती की मुस्किलें बढ़ेगी आप क्या करेंगी बाल धोकर आई हैं उसको सूखने दे फिर दो चार बुन तेल ज्यादा अगर आप नहीं लगाना चाहती है तो अपने ठीक माथे के बीचों बीच हलका सा लगाईए ज्या सर से नहाना अच्छी बात नहीं है आप जब बाल धोती हैं तभी नहां अब देखे तुरंत आप नहा कर आती हैं और सिंदूर भर लेती हैं ऐसा ना करें असनान करके आईए फेस में क्रीम लगाईए निसिंथ होकर आप तमाम चीज़ों को करें फिर आप स्थिर से बालों सिंदूर लेकर जाएं और याद रखिए अपने पैसे से ही खरिदावा सिंदूर लगाएं अब कोई महला आपको सिंदूर दे देती हैं तो ऐसा सिंदूर आप मत लगाईए यह सही नहीं माना जाता दूसरे का सिंदूर भूल कर भी न लगाए कौन जाने कौन सा समय में उ जब भी परत्यार होते हैं तो आप सिंदूर नया सिंदूर ही यूज करते हैं भगवान को लगाने के लिए तो जो भी आप सिंदूर खासकर भगवान को लगाते हैं उसी हाथ से आप अपनी मांग भर लिया करें तो यह ज्यादा सूब होता है खासकर अगर बैवाहिक जीवन करेंगी और दूसरी महिलाओं का सिंदूर भी आप नहीं लगाएंगी इस बात का हमेशा ही ध्यान रखना है और सिंदूर हमेशा अपने पैसों से खरीद कर ही लगाएं तो सूप होगा कि सिंदूर कई बर महिलाएं क्या करती है खुद को यह लड़की दिखाने के लिए सिंदूर को बालों में बीच में लगाकर ढख लेती हैं ऐसा मत किचे अधकिए गानि सिंदूर को हमेशा माथे के ठीक भीच में लगाना है और एकदम से ऐसा मांग के बीच में सिंदूर लगाईएगा तो यह सबसे सूभ है और यहाँ पर सिंदूर लगाने से मांसिक तनावभी महिलाओं का कम होता है पती की उम्र लंबी होती है गीले बालों में भूल कर भी सिंदूर आपको नहीं लगाना इस बात को हमेशा ही आपको फॉलू करना है और सिंदू कभी भी आप किसी और के सामने मत लगाईए कौन जाने किसकी दृष्टी में क्या है कई बार नजर लग जाती है आपने सुनी होगी इसलिए सिंदूर नहीं लेकिन छिप कर लगाएं किसी के भी सामने आप सिंदूर ना लगाएं अगर माल लेते हैं आपके पास जगर नहीं है सब के बीच में ही लगाना होगा तब माथे पर पल्लू रखकर दुपट्टा रखकर लोगों से छिपा कर फिर लगाएं सिंदूर थोड़ा सा जादा पाने वाले होती है ऐसी स्तरी ऐसा हमारा सास्त्र कहता है अब देखे थोड़ा और आगे बढ़ते हैं देखे गलती से भी अगर सिंदूर आपका गिर जाता है किसी भी तरह तो आप घबराएं सबसे पहले तो सिंदूर को आप उठा लें किसी भी चीज पर पेपर जमीन पर है उसको हलका सा आचल से दुपटा से पोच दे भूल कर भी सिंदूर जो गिरा हुआ है नाली में मद डालिएगा ड्रेन में मद डालिएगा इस सिंदूर को किसी पवित्र पेड के पास आप रख दीजिएगा जो जमीन पर गिर चुका है उसको आप वैसे अगर और पास को लगता है कि वह एक ही जगह गिरा हुआ है तो उसको उठाकर आप फिर से अपने सिंदूर दानी में भर लें अगर अच्छे जगह पर गिरा है तो माल लिते हैं ड्रेसिंग पर आपने लगाया वहीं पर हलका से गिर गया उसको उठाकर रख लेकिन अगर जमीन पर गिर गया है जहां पर आप चलते फिरते हैं तो वहां पर वाला सिंदूर आप नहीं लगाएंगी किसी पेड़ के नीचे डाल देंगी तो अब देखें मा गौरी को अर्पित कर आप सिंदूर लगाएं वह सबसे सूब होता है क्योंकि माता रानी का यहां आसिरबाद भी म मिलता है और हमेशा ही मा गौरी को पहले सिंदूर लगाएं फिर अपनी मांग भरें और साथ ही पती की पती को स्मरंण कर सिंदूर लगाएं तो उनकी उम्र लंबी होती है इन बातों को आपको दिहान रखना चाहिए लेकिन अब सबाल वह है कि सिंदूर की डिबी में आख fingers अब ध्यान देजेगा तो सिक्का चांद्यी का होता है चोटा बड़ा जो भी हो पर वह सिक्का उसमें जरूर रहता है लेकिन अगर अगर आपके शिंदूर में भी और यहां तक कि जिससे सिंदूर दानी से आप सिंदूर लगाती उसमें भी नहीं है तो आप चांदी का अगर ना हो तो एक रुपया का कोईन उससे सिंदूरा में जरूर डाल दीजेगा यह सिक्का बहुत सूब होता है किसी भी तरह का निगेटिव प्रभाव से आपको करें और कमेंट में हरहर महादेब चरू लिखें धन्युक्त